नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही खूबसूरत और आसान डिज़ाइन लाई हूँ जिसे आप gents sweater में, लेडीज़ कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, Bachcho ke sweater में या किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें 10 के मल्टीपल फंदे चाहिए और 7 फंदा एक्स्ट्रा। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली, फैमिली में शेयर करें। तो बॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे। अब यदि हमें अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो इस लाइन में हम फंदे बढ़ा सकते हैं और रॉन्ग साइड से सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तीसरी लाइन से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। तो ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे और 5 फंदा उल्टा बुनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5। तो 5 फंदा हमने उल्टा बुना। अब उन दूसरी ओर करेंगे, अगले फंदे को हम स्लिप करेंगे। अब 3 फंदों को हम सिलाई में 2 बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे। तो ये एक हो गया, फिर एक बार लपेटा, दूसरी बार लपेटा और सीधा बुन लिया, ये 2 हुआ। फिर एक बार लपेटा और दूसरी बार लपेटा और सीधा बुन लिया। तो हमने 3 फंदों को सिलाई में 2 बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुन लिया। अगले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं 10 फंदों को हम पूरी सिलाई में दोहराएंगे। 5 फंदों को उल्टा बुनेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे। 5 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5। उन दूसरी ओर करेंगे। छठे फंदे को हम स्लिप करेंगे। सातवें फंदे को हम सिलाई में 2 बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे। आठवें फंदे को भी हम सिलाई में 2 बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे और नौवें फंदे को भी हम सिलाई में 2 बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे। दसवें फंदे को हम स्लिप करेंगे। तो इन्हीं 10 फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। अब लास्ट में 6 फंदे बचेंगे तो उनको अपनी ओर करेंगे। 5 फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। 1, 2, तीन, चार, पाँच। तो पांच फंदे हमारे एक्स्ट्रा थे, ये उल्टा हो गए। छठा फंदा ये हमारे दो लास्ट के ये एज स्टिच, ये हो गए सात फंदे। तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुनेंगे। रॉन्ग साइड से हम सात फंदों को उल्टा बुन लेंगे। ये पहला फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुने या फिर स्लिप कर लें। एक हुआ। पांच फंदे जो हमने इधर से उल्टा बुने थे, हम रॉन्ग साइड से भी इन्हें उल्टा बुन लेंगे। तीन, चार, पाँच। तो पांच फंदे जिसे हमने उल्टा बुना था उसे हमने रॉन्ग साइड से भी उल्टा बुना, और ये फंदा जिसे हमने स्लिप किया था इसे भी हम उल्टा बुनेंगे। तो ये टोटल सात फंदे हो गए। पहला फंदा एज स्टिच, पांच फंदे उल्टे जो इधर से बुने गए थे, और एक फंदा जो हमने स्लिप किया था वो, तो टोटल हमारे सात फंदे हो गए। अब हम लपेटे हुए तीन फंदे इन्हें हम खोल लेंगे। और अब देखिए पीछे की तरफ से हम सिलाई लाएंगे और पहले फंदे को हम बाएं सिलाई में ले लेंगे। अब इन्हें हम गिराएंगे और बाद के दो फंदों को इन्हें हम दाहिनी सिलाई में लेंगे और ऐसे आगे की तरफ से लाके वापस बाएं सिलाई में चढ़ा लेंगे और इन तीन फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। एक, दो, तीन। तो इन्हीं दस फंदों को हमें दोहराना है। पांच फंदे को उल्टा बुनना है और दोनों साइड वाले जो दो फंदे हमने स्लिप किए थे इन्हें भी उल्टा बुन लेना है। तो टोटल हो गया सात फंदे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो सात फंदों को हमने उल्टा बुन लिया। अब ये लपेटे हुए तीन फंदे हैं तो इन्हें हम खोल लेंगे। तीनों फंदों को हमने खोल लिया। अब बाएं सिलाई को ऐसे पीछे की तरफ से लाएंगे, पहले वाले फंदे को हम इसमें चढ़ा लेंगे। पहले वाले फंदे को हम बाएं सिलाई में ले लेंगे और ऐसे सिलाई को खींचेंगे। अब बाद वाले दोनों फंदे यानी दूसरे और तीसरे फंदे को ऐसे खींच के आगे की तरफ लाएंगे और इन्हें बाएं सिलाई में चढ़ा देंगे। अब इन तीनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। अब लास्ट में छः फंदे बचेंगे, सॉरी लास्ट में सात फंदे बचेंगे। पांच फंदा जिन्हें हम जिसे हमने सामने की तरफ से उल्टा बुना था और ये स्लिप किया हुआ फंदा और लास्ट फंदा एज it is, इन सात फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे।
तो इन्हीं दोनों लाइनों को हमें ऊपर ऊपर दोहराना है। एक बार फिर से देख लीजिए, पहला फंदा या तो सीधा बुने या फिर स्लिप कर लें और ऊन को अपनी ओर करेंगे। पांच फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पांच फंदा हमने उल्टा बुन लिया। अब उन दूसरी ओर करेंगे, अगले फंदे को हम स्लिप करेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे हम सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन। अगले फंदे को हम स्लिप करेंगे। तो देखिए पांच फंदा हमने उल्टा बुना और पांच फंदों में से पहला और चौथे फंदे को हमने स्लिप किया और दूसरे, तीसरे और चौथे फंदे को हमने सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुना। अब इन्हीं दस फंदों को हमें दोहराना है। उनको अपनी ओर करना है। पांच फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। उन दूसरी ओर अगले फंदे को स्लिप करेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे हम सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे। अगले फंदे को हम स्लिप करेंगे। अब लास्ट में छह फंदे बचेंगे तो उन्हें हम पांच फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे और लास्ट फंदा एज स्टिच है तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में, तो सात फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। ये एज स्टिच है, इसे उल्टा बुनना चाहें तो उल्टा बुन लीजिए, नहीं तो स्लिप कर लीजिए। तो ये एक हुआ, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये स्लिप किया हुआ फंदा ये सात। तो सात फंदे, पांच फंदे जो हमने उल्टा बुने थे और ये एज स्टिच और ये स्लिप किया हुआ फंदा, इन सात फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये तीन फंदे जो लपेटे हुए हैं इन्हें हम खोलेंगे। पहले फंदे को हम बाईं सिलाई से में ऐसे पीछे की तरफ से ले लेंगे और दूसरे और तीसरे फंदे को दाहिनी सिलाई में चढ़ाएंगे और ऐसे खींच के सामने की तरफ लाएंगे और इन्हें बाएं सिलाई में चढ़ा देंगे। अब इन तीनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे।
तो इन्हीं दसों फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। सात फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। और फिर लपेटे हुए तीन फंदे इन्हें खोलेंगे। पहले फंदे को पीछे की तरफ से बाएं सिलाई में ले लेंगे। अब अब इन तीनों फंदों को उतार देंगे। दाहिनी सिलाई में पीछे वाले दोनों फंदे हम ले लेंगे और खींच के सामने की तरफ से खींच के बाएं सिलाई में वापस चढ़ा देंगे। फिर इन तीनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे और फिर लास्ट में के सभी फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो इन्हीं दो लाइनों को हमें दोहराना है और ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। देखिए कितना खूबसूरत है, बनाना आसान है और देखिए कितना खूबसूरत। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं दो लाइनों को दोहराने से ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.